हेलो दोस्तों, आज आप लोग के बीच लेकर आई हूँ coconut ki chutney, south Indian style. उम्मीद करती हूँ पसंद आएगा। तो मैंने coconut को छील कर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, मिक्सी जार में रख लेंगे। अब ऐड करेंगे भुना हुआ peanut, बड़ा चम्मच से एक चम्मच। भून कर ही ले, कच्चा न ले, नहीं तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। धनिया पत्ता भी ऐड करेंगे। छोटे छोटे टुकड़ों में कटे हुए अदरक, चार पांच ग्रीन चिल्ली, आप चाहें तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं। और डालेंगे वन स्पून दही, नींबू का जूस भी ऐड कर सकते हैं दही के जगह दोस्तों। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और डालेंगे वन स्पून जितना तेल। ज़रा सा पानी डालकर कवर करके ग्राइंड कर लेंगे। अब ऐड करेंगे वन स्पून जितना जीरा और ज़रा सा पानी ऐड कर देंगे और अच्छे से फाइन पेस्ट बना लेंगे फिर से ग्राइंड करके। ये देखिए दोस्तों, चटनी बिल्कुल रेडी है। बहुत जल्दी बहुत कम सामग्री से बना हुआ है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ subscribe करना। बाटी में निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों, अब चलेंगे छौंका लगाएंगे। तो छोटा सा फ्राई पैन में डालेंगे तेल। तेल गरम हो गया है, डालेंगे उड़द दाल हाफ स्पून जितना। अब दाल भून जाए उसके बाद ऐड कर देंगे राई, जीरा और सूखी लाल मिर्च। अच्छे से भून लेंगे सभी को साथ में। गैस को बंद करके ऐड करेंगे करी पत्ता और डाल देंगे चटनी की में। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए दोस्तों, कितना जल्दी कितना कम समय में चटनी बन के रेडी हो गया है। आप भी इसी तरीके से बनाइए और एंजॉय कीजिए। dosa, idli, वड़े किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को subscribe तो ज़रूर से कर दीजिएगा। comment चाहे तो करिएगा, नहीं मन हो तो छोड़ दीजिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको हमारा ये रेसिपी पसंद आया होगा। Thanks for watching, have a nice day, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.